हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कर्नल अमरदीप और आप देख रहे हैं the Winning Edge का डिफेंस चैनल। और इस चैनल पर हम R I M C, Sainik school, military school और नवोदय विद्यालय के बारे में जो हमारे पास जानकारी है उसको बिल्कुल सिंपल फॉर्मेट में आपके पास लेके आते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे, यदि आपका बच्चा अभी दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, इन चार, तीन चार क्लासेस में है और आप अपने बच्चे के करियर को लेकर चिंतित है। करियर के लिए सोचने के लिए बहुत जल्दी है, लेकिन आजकल दुनिया में इतने ज़्यादा ऑप्शंस उपलब्ध हो गए हैं कि पेरेंट्स बहुत कंफ्यूज रहते हैं। तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं कि हमें क्या-क्या चीज़ों को ध्यान में रखना है। हम अपने बच्चे को कुछ भी बना सकते हैं। आप डॉक्टर, इंजीनियर, सिविल सर्वेंट, फौजी अधिकारी, कॉरपोरेट सेक्टर के लिए बहुत बड़ा मैनेजमेंट एक्सपर्ट, अपना स्टार्टअप शुरू कर सकते हैं, बिजनेसमैन भी बना सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारी चीज़ें हमें ध्यान में देनी हैं और ये सारी जानकारी, जैसे ये वीडियो, ऐसी और भी तीन चार वीडियो आपको मिल जाएंगे इंटरनेट पर अगर सर्च करेंगे। और अभी हमारे से आपका क्या संपर्क स्थापित हो गया, आपको लगता है कि कर्नल अमरदीप की जो बातचीत है वो ग्राउंड से रिलेटेड है। मेरे को अपनी कंपनी को चलाते हुए चार साल का समय होने वाला है, सितंबर में चार साल हो जाएंगे। और पिछले तीन साढ़े तीन साल में इतने लोगों से मुझे बातचीत करने का मौका मिला, मेरे ज्ञान का वर्धन हुआ, मुझे पता लगा कि क्या-क्या समस्याएं पेरेंट्स फेस करते हैं। मेरे बच्चे अभी बड़े हो चुके हैं, बेटा कॉलेज में, बेटी ग्यारहवीं में, तो ये जो दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी में जो चिंतित पेरेंट्स हैं उनके साथ किया गया है। कई बच्चे सब रंग बिरंगे बच्चे हैं, कोई मैथ्स में अच्छा है, कोई गेम्स में अच्छा है, कोई कुछ में भी अच्छा नहीं है, लेकिन वो जाके पता नहीं क्या क्या बन जाएगा। अभी बहुत जल्दी है ये डिसाइड करना। कई मेरे को मदर्स या फादर्स का फोन आता, सर हमारा बच्चा मैथ्स में बहुत अच्छा है, सौ में से सौ नंबर लाता है। वो क्लास वन में सौ में से सौ का कोई मेरे ख्याल अर्थ है कि नहीं है, लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए, उसको थोड़ा सा कड़वे तरीके से हम डिस्कस करेंगे, लेकिन मैं चाहता हूँ इस वीडियो को आप ध्यान से देखें। तो पहली से लेकर पांचवी तक यदि आपका बच्चा है, बच्चों में कंसंट्रेशन की कमी है, वो टिक के नहीं बैठते हैं, इनसे उम्मीद भी नहीं कर सकते, बहुत छोटे हैं। यहाँ पर जब चौथी पांचवी में बच्चा आ जाता है फिर भी थोड़ा सा सीरियस है, लेकिन पहली, दूसरी, तीसरी का बच्चा है, किसी भी प्रकार की कोचिंग इंस्टीट्यूट, ट्यूशन की उसको आदत ना डालें, घर में पढ़ाएं। तो सबसे पहला काम है, जो फर्स्ट टू थर्ड वाले बच्चे हैं उनको आप उन पर अत्याचार ना करें, उनको खेलने दें, उनको बोलने दें, उनको मोटिवेट करें, भाई ये कविता याद करके सुनाओ, ये बातचीत करें, उनको कॉमिक्स पढ़ने के लिए दें, उनको बाहर जाके थोड़ी मिट्टी में खेलने दें, थोड़ा उनको रफ it out करने दें। उससे ज़्यादा आप बोझ मत डालें। बच्चा स्कूल से आया, चलो बेटा तुम्हारा ट्यूशन का टाइम हो गया, आपको लगता है ट्यूशन लगा के आपने पता नहीं कौन सा महान काम कर दिया है, जबकि आप अपने बच्चे को असमर्थ बना रहे हैं, असहाय बना रहे हैं ट्यूशन की आदत डाल के इतने छोटे उस पर।
इतने लोगों का पेरेंट्स का मेरे को फोन आता है, कहते हैं जी हम तो ग्रेजुएट हैं या हम बारहवीं पास हैं। किसी भी इस तरीके से आपने बारहवीं पास करी हो, मैं आपके उस पर क्वेश्चन मार्क नहीं लगाऊंगा। अरे यार, पहली क्लास का बच्चा है, दूसरी क्लास का बच्चा है, ए बी सी डी सिखाना है, ये करना है, टू प्लस टू, एक का टेबल, दो का टेबल, तीन का टेबल सिखाना है, इसमें क्या इंग्लिश लगती है मुझे समझ ही नहीं आता। अब मुझे अपने बच्चे को नवोदय विद्यालय लाना है, क्योंकि नवोदय विद्यालय में क्लास सिक्स में एडमिशन होगा, उसके बाद क्लास नाइन्थ में होगा और क्लास इलेवेंथ में होगा। नाइन्थ और इलेवेंथ में तो केवल उनका होता है जो सीटें खाली रह जाती हैं। बल्क एडमिशन जो अस्सी सीटें हैं प्रति विद्यालय, वो आपकी सिक्स में भरी जाती हैं। तो जोर लगाना है अगर नवोदय विद्यालय का तो यहां लगाना है, लेकिन उसमें दो चीजें ध्यान में रखनी है। आज सुबह भी, कल रात को किसी का व्हाट्सएप पे आया कि मैं ट्रांसफरेबल जॉब में हूं, हमारा बच्चा कहीं और पढ़ रहा है, नवोदय विद्यालय में आपकी डिस्ट्रिक्ट से रूरल या रूरल के लिए नहीं अर्बन वैकेंसी में भी जाना तो पांचवी क्लास उसी डिस्ट्रिक्ट से करी होनी चाहिए। नवोदय विद्यालय की सबसे अच्छी जानकारी आपके अपने ही जिले में नवोदय विद्यालय है, एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, जहां पर आपकी एलिजिबिलिटी है। मैं चाहूंगा ये वीडियो देखने के बाद सभी पेरेंट्स जिनके बच्चे पहली से लेकर पांचवी तक पढ़ रहे हैं, नवोदय विद्यालय जाएं, वहां के टीचर जो वहां पर काउंसलर हैं उनसे मिलें, नवोदय विद्यालय की शक्ल देखें, बच्चों की शक्लें देखें, उनके चेहरे के हाव भाव देखें, पूरा रेकी करें, अपने आप करें। कुछ नवोदय विद्यालय बिल्कुल फाइव स्टार हैं, कुछ लोग नवोदय विद्यालय है जो आपके मन के माफिक नहीं है, तो अपना डिसीजन खुद लीजिए। 649 नवोदय विद्यालय देश में और बढ़ेंगे। 649 में मैं तो नहीं जा सकता, मैं तो एक में भी नहीं जाऊंगा। ये आपका काम है, अपना होमवर्क खुद करें। तो इस वीडियो का उद्देश्य है अपना काम स्वयं करें। पहली से तीसरे तक ट्यूशन आप भेज रहे हैं बच्चे को, मेरी बात मान लीजिए, दिल पे हाथ रख के मैं बोल रहा हूं, आप गलत कर रहे हैं। सारे ट्यूशन टीचर्स को आप बेरोजगार कर दीजिए, अपने बच्चे को घर में अपने आप पढ़ाइए, वो बच्चे के साथ संपर्क स्थापित कीजिए, उसको और वैल्यू वाली चीज़ें बताइए। वो दो ढाई घंटे आप अपना मोबाइल पे, अपना फेसबुक पे, अपना रील्स देखने में लगाते हैं, क्योंकि बच्चा गया हुआ है, उसको आपने सुपारी देके किसी और के ठिकाने लगा दिए। मत करें, मतलब मत करें। मेरे पास तो लाना ही नहीं है, आप हमारे बच्चे को कोचिंग करा दें, मैं तो चौथी में भी अगर नहीं कराऊंगा। उस बच्चे के दिमाग में उतना ज्ञान अभी अब्जॉर्ब करने की सामर्थ्य नहीं है, उसमें शक्ति नहीं है, आप क्यों उसके पीछे पड़े हैं? तो पहला था नवोदय विद्यालय, खुद जाएं, खुद पता करें आपकी एलिजिबल हैं कि नहीं है। वहां पर जो काउंसलर बैठे हैं, वहां के जो प्रिंसिपल हैं, वहां के जो टीचर्स हैं, they are the best people to guide you. फायदा क्या है नवोदय विद्यालय का? बिल्कुल मुफ्त है, फ्री। लड़कियों के लिए तो छठी से बारहवीं तक कपड़े भी देते हो, किताबें हैं, रहना पढ़ना सब कुछ फ्री है।
दूसरा, जो आठवीं तक किसी के लिए और कोई फीस भी नहीं है, लड़कों के लिए भी नहीं है, लड़कियों के लिए, <clears throat> एस सी एस टी के लिए, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए, दिव्यांगजनों के लिए फीस नहीं है, पूरा बिल्कुल एजुकेशन फ्री है। इतने सारे स्कूल्स हैं, पचास हज़ार के करीब बच्चे हर साल ज्वाइन करते हैं। आप देखिए कितना बड़ा हुआ है। लेकिन नवोदय विद्यालय का रिटर्न एग्जाम होता है, रिटर्न एग्जाम के लिए आपने तैयारी करनी है। तैयारी कब करनी है? जब बच्चा क्लास फोर्थ में आएगा तब बच्चे को तैयारी करानी है। जब बच्चा तीसरे में खुद तैयारी करो। मैं चाहता हूं मेरे को पेरेंट्स बोले हमारा बच्चा अगले साल करेगा, इस साल आप हमें तैयारी करा दीजिए। दिन के दो ही घंटे पढ़ाते हैं हम, दो घंटे आप पढ़िए। तीन महीने का कोर्स है। अगर आप ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट है, तो आपको मेरे ख्याल बीस दिन लगेंगे पूरा कोर्स मास्टर करने में। उसके बाद आपको किसी कोचिंग की आवश्यकता नहीं है। अपने बच्चे को खुद पढ़ाएं, ये मैं कहना चाहता हूँ। मैं कोचिंग इंस्टीट्यूट रन कर रहा हूँ, मेरे ऑनलाइन ऑफलाइन क्लासेस चलती हैं, लेकिन मैं लोगों को डिस्करेज करता हूँ कोचिंग में बच्चे को डालने के लिए। हम उसको मेंटली असमर्थ बना रहे हैं, उसको कह रहे हैं कि कोई ना कोई तुम्हारे लिए काम कर दे, आप मत करो, उसको अपने आप करिए। और बच्चे से पहले आप लोग असमर्थ होते जा रहे हैं कि आप पढ़ के राजी नहीं है। तो मैं सभी माता पिता वो जो मेरे को कॉन्टैक्ट करते हैं, मैं आपको चैलेंज करता हूँ, आप लोग क्यों नहीं तीन महीने का मेरा कोई कोर्स ज्वाइन कर लेते? आप कर लीजिए, उसके बाद पढ़ाते रहिए। आप हमें मटेरियल दीजिए। मटेरियल एक नवोदय विद्यालय की किताब मैंने दो खरीदी है, मेरे ख्याल छः सौ रुपये की दो किताबें आ गई हैं, पूरा सिलेबस सारा वो, और मेरे ख्याल बीस क्वेश्चन पेपर सॉल्व। इतना इस, इससे ज़्यादा करना ही नहीं है। सौ नंबर का पेपर है, दो घंटे का पेपर है, सौ में से सौ नंबर ला रहे हैं बच्चे, और सब ला सकते हैं, क्योंकि एक भाषा का पेपर है, एक वो बेसिक मैथ्स का पेपर है और इंटेलिजेंस का पेपर है, जिसमें वर्बल नॉन वर्बल दो तरीके के उसमें प्रॉब्लम्स आती है। सारी नॉन वर्बल है वो पचास नंबर की। अगर आपने करा है, अगर आपने ढंग से तैयारी करी है, ये डिसीजन आप तीसरी क्लास में लीजिए, तीसरी क्लास में खुद कर लीजिए, बोलो अभी हम खुद पढ़ा लेंगे, कहीं किसी कोचिंग में नहीं भेजेंगे अपने बच्चे को। ये कोचिंग इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर साहब आपको बता रहे हैं कि मत भेजिए मेरे बच्चे को, इससे बड़ा आपको और ऑनेस्ट वीडियो कहाँ से मिलेगा। दूसरा आता है Sainik school प्लस आरएमएस, राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल। इनके बारे में भी जानकारी स्वयं पता करें, इनकी लाइफ टफ है। अपने बच्चे को, अभी मैं गया था अपने बच्चों को आउटडोर में लेके, अभी इस वीडियो में हम डालेंगे एक छोटा सा क्लिप। टोटल 35 मिनट्स मैंने उनको बिल्कुल उनके हिसाब से पीटी कराई है। वो रात को खाना खाने की हालत में भी नहीं बचे वो, 35 मिनट केवल। और यही सोचिए वो बच्चा अगले छः महीने में Sainik School पहुंच जाएगा। सुबह साढ़े चार बजे से लेकर रात को दस साढ़े दस बजे तक अगर उसको ऐसा रूटीन फॉलो करने पड़ गया, काम खत्म है, वो इतना डिस्करेज हो जाएगा। तो अपने बच्चे को मानसिक शारीरिक तौर पर मजबूत बनाएं।
और सेम जो मैंने मिलिट्री स्कूल जो नवोदय के लिए बोला है, Sainik School और मिलिट्री स्कूल का भी अगर सभी माताएँ डिसाइड कर लें कि हम चार महीने पढ़ के अपने बच्चे को पढ़ा लेंगे, बाद में केवल क्रैश कोर्स के लिए लेके आओ कि हम मॉक टेस्ट सीरीज कराएँगे, फटाफट पंद्रह पेपर करा देंगे। इतना भी कोई मुश्किल गणित नहीं है, इतना मुश्किल हिंदी इंग्लिश नहीं है। आपका भी अपग्रेड हो जाएगा और आपके बच्चे का भी हो जाएगा। चौथी क्लास में अब हम वीडियो कोर्स लॉन्च करने वाले। वीडियो कोर्स में चाहता हूँ पेरेंट्स करें और अपने बच्चे को धीरे धीरे कराएँ। जब वो पांचवी में आता है मेरे पास ले आए, एक साल के लिए ले आए या छः महीने के लिए ले आए। ऑनलाइन हम दो ही घंटे पढ़ाते हैं, वो दो घंटे में काफ़ी काम हो जाता है जी, पांचवी के सिलेबस पर बेस्ड है। तो ये आप दो साल की तैयारी वाला मॉडल रखें, लेकिन एक साल आपने बच्चे का हाथ पकड़ के अपने साथ तैयारी करानी है। वो वीडियो देख रहा है, क्वेश्चन कर रहा है, साथ में करिए ना। नहीं करेंगे तो और कोई मदद नहीं कर सकता आपकी। फौजी व्यक्ति हैं जी, मैं बॉर्डर पे पोस्टेड हूँ, मैडम क्या कर रही हैं, उनको बोलो भाई पढ़ो। बच्चा पांचवी में पढ़ रहा है, उसको तो आप पूरा बोझ डालने के लिए तैयार हैं। आपकी पत्नी जो बारहवीं पास है उस पर आप जरा सा बोझ डालने के लिए तैयार नहीं है, जबकि मैं कह रहा हूं दो ही घंटे हैं दिन में। माता पिता की सेवा करनी है, खाना बनाना है, खेत में काम करना है, सब भी करके मुझे लगता है कि अपने बच्चे को हफ्ते में पांच दिन हम दो घंटे दे सकते हैं। मेडिकल प्री मेडिकल करा लीजिए, बहुत सारे वीडियोज है जानकारी वाले, लेकिन बहुत ज्यादा चिंतित ना हों। अब तीसरे प्रकार के भी शेयर मेरे को मिलते हैं कि मेरी बेटियां आठवीं में है और नौवीं में मैं उसको Sainik School का एग्जाम दिलाना चाहता हूं। अभी जब वीडियो बन रहा है तो बच्चियां केवल अभी राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल में, Sainik School में केवल क्लास सिक्स में एडमिशन ले सकते हैं। New Sainik School में भी केवल सिक्स में ले सकते हैं। नाइन्थ में अभी उनके लिए वैकेंसीज क्रिएट नहीं हुई हैं। एक साल बाद आ जाएंगी तो दूसरी बात है, लेकिन अभी वो नहीं है। केवल यूपी Sainik School है। लोग यूपी Sainik School की वेबसाइट पे जाके तैयार नहीं है। मेरे से पूछ रहे हैं कि उसकी फीस कितनी है। मैंने कहा भाई साहब खुद पता करिए ना, आप क्यों अपना काम नहीं करना चाहते हैं। मेरे को कई बार हैरानी होती। यही वो लोग हैं जो अपने बच्चे को क्लास वन में केजी में ट्यूशन पढ़ रहे हैं। बच्चे क्यों पढ़ रहा है भाई? वही पेरेंट्स हैं, क्योंकि उन्होंने अपने बच्चे को भी असहाय कर दिया है, बिल्कुल दूसरों पे डिपेंडेंट कर दिया, खुद भी ऐसे हैं। यूपी Sainik School अगर गूगल पे करेंगे, मोबाइल फोन सारा दिन आप हर व्यक्ति के हाथ में एक या दो मोबाइल फोन दिखते हैं। कोई ऐसा व्यक्ति मेरे को बता दो भारत में या दुनिया में जिसके हाथ में मोबाइल नहीं है। फ्री है आजकल इंटरनेट, वो सौ रुपये डेढ़ सौ रुपये का पैकेज आता है। यूपीएसएस सर्च करेंगे, वेबसाइट खुलेगी, फीस है, एलिजिबिलिटी है, डेट ऑफ बर्थ है, सब कुछ तो उसमें दिया हुआ है। मेरे से क्यों पूछ रहे हैं? तो जब पेरेंट्स आप अपनी जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं है, कोई और कोचिंग इंस्टीट्यूट, कोई और गाइड आपकी मदद नहीं कर सकता, तो आपने ये काम स्वयं करना है। बुरा लगेगा आपको, मुझे लगता है कि अरे आज कैसी बातें कर रहे हैं कर्नल अमरदीप, लेकिन बिल्कुल सही है। मैं जब टेररिस्ट से लड़ाई कर रहा हूँ, पाकिस्तान के साथ बॉर्डर पे हूँ, मैं नहीं बुलाता कि ट्यूशन टीचर आके आप गोली चलाओ, मुझे खुद ही चलानी है।
तो ये गोलियाँ आपने खुद चलानी है जी। तो यूपीएसएस है, लड़के जाएँगे सिक्स में, सेवेंथ में और नाइन्थ में, और लड़कियाँ जाएँगी केवल नाइन्थ में, और ये केवल पिताजी का यूपी निवासी होना ज़रूरी है। नवोदय विद्यालय में जिस विद्यालय में आप बच्चे का एडमिशन कराने वाले हैं वो आपका डिस्ट्रिक्ट होना चाहिए, आपका डोमिसाइल उसी डिस्ट्रिक्ट का होना चाहिए, और बच्चा अर्बन वैकेंसी के लिए कम से कम पांचवी पूरा साल उसी डिस्ट्रिक्ट में पढ़ना है। और अगर आप रूरल वैकेंसी के लिए जा रहे हैं तो तीसरी, चौथी, पांचवी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज या गवर्नमेंट सपोर्टेड स्कूल में पढ़ना है उसी जिले में। आप वडोदरा में रह के जामनगर के जो नवोदय विद्यालय के अप्लाई नहीं कर सकते। आप उत्तर प्रदेश में रह के आप तमिलनाडु के नवोदय विद्यालय में नहीं अप्लाई कर सकते। फौजी व्यक्ति हैं जिनके बच्चे उनके साथ साथ घूम रहे हैं पी स्टेशन में, वो बेचारे नहीं कर सकते। अगर वो ये वीडियो देख रहे हैं तो पांचवें में अपने बच्चे को अपने जिले में डाल दो, कम से कम एक ऑप्शन बढ़ जाता है। वो बहुत अच्छी एजुकेशन है। नवोदय विद्यालय पर हम पूरी सीरीज करने वाले हैं। एक मैडम ने साउथ इंडिया से कॉन्टैक्ट किया, वो नवोदय विद्यालय की खुद पढ़ी हैं। कितने आईएएस ऑफिसर, कितने इंजीनियर, कितने डॉक्टर जो नवोदय विद्यालय के स्टूडेंट्स हैं, आप अगर उनका नंबर सुनेंगे तो आपकी आँखें खुली की खुली रह जाएँगी। इतना ज़्यादा बढ़िया ऑप्शन है। Sainik School में क्या है, Sainik School भी डिसिप्लिन रखता है, नवोदय विद्यालय भी डिसिप्लिन रखना है। Sainik School में थोड़ा चाबी ज़्यादा है, हाँ फिजिकल उस पर बहुत जोर है, नवोदय विद्यालय में पढ़ाई पे बहुत जोर है। तो आपने ये चॉइस खुद लेनी है। मैं आपको एक लिमिटेड सलाह दे सकता हूँ। आपकी पारिवारिक स्थिति और है, आपकी सामाजिक स्थिति और है, बाकी किसी की और है। हम कोई भी किसी को केवल इंफॉर्मेशन दे सकते हैं, लेकिन डिसीजन आपने स्वयं लेना है। तो जो पहली से पांचवी के बच्चे हैं, एक रह गया आरआईएमसी। आरआईएमसी के लिए आपको अवश्य ही बाहरी कोचिंग की आवश्यकता पड़ेगी, लेकिन कोचिंग का लाभ तब होगा जब आपने एक बार सिलेबस खुद कर लिया। तो बच्चा जब तीसरी में गाइड बुक खरीद लीजिए आप, हमारी भी गाइड बुक्स आ जाएँगी तो हम वो भी खरीद सकते हैं। अभी आप जो भी मिल रही है, अरिहंत की मिल रही है, पाथफाइंडर की मिल रही है, इतनी सारी कंपनियाँ गूगल पर सर्च करेंगे मिल जाएगी। कोई भी दो उठा लीजिए, एक पूर्व प्रश्न पत्र उठा लीजिए और एक गाइड बुक उठा लीजिए। हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में उपलब्ध है, तो आपको जो समझ आता है वो आप कर लीजिए। आरआईएमसी की जो है पांचवी क्लास से आप तैयारी धीरे धीरे शुरू करें और छठी में पूरा जोर लगाएँ, क्योंकि छठी में जब बच्चा दिसंबर में होगा तो आरएमसी का एग्जाम दे सकता है, जून में नहीं दे सकता। बेसिक जानकारी है इनकी वेबसाइट पर जाए। अब कुछ लोग हैं आरआईएमसी का फॉर्म नहीं आया, ये नहीं आया, ये सब चीज़ें आप लोगों ने स्वयं करना है। हम कॉल सेंटर नहीं है, हम आपको एक लिमिटेड जानकारी दे रहे हैं, और जो कॉल सेंटर टाइप की पूरी जानकारी है वो हमारे वीडियो से आप वीडियो देख के भी राजी नहीं। मैंने एक वीडियो बनाया, एक घंटा बत्तीस मिनट का है, Sainik School से एनडीए तक।
पूरे सात साल का आपके बच्चे की जीवन यात्रा कवर कर रहा है वो। वो आप देख के राजी नहीं है। एक घंटा बत्तीस मिनट का वीडियो है, एक मैडम का पंद्रह मिनट में कॉल आ गया, सर मैंने देख लिया है। मैंने कहा जी डेढ़ घंटे का वीडियो जितना मर्जी तेजी से चलाएं, पंद्रह मिनट में आप नहीं देख सकते उसको। तो ये अपना थोड़ा समय इन्वेस्ट करें अपने बच्चे के लिए, रिसर्च करें, कोई भी दो बुक्स ले लें, उसको खुद पूरे पन्ने पलटे। वो किताब ला के पड़ी रहती है, मुझे पता है आपके घर में क्या हाल चाल है। आप नहीं खोलते हैं क्योंकि आपको लगता है जैसे ही मैं पहला सवाल पढ़ूंगा फंस जाऊंगा, फंसिए पक्का। वो इतने सिंपल सवाल है, इतने सादे सवाल है कि आप कहेंगे यार इसके लिए क्या कोचिंग की जरूरत है। और किसी के पास कोचिंग के लिए लेके जा रहे हैं, अपने नौनिहाल को, अपने शेर को तैयार करके लेके जाएं, उसको गर्मा गर्म बिल्कुल वार्म अप करा के लेके जाएं, तब फायदा होगा। बिल्कुल ब्लैंक आएंगे, वो बच्चा कोप अप नहीं कर पाएगा। हम स्कूल नहीं है, हम अपना सिलेबस के हिसाब से पढ़ाते हैं, हमारा एक टाइमलाइन है। तो बच्चे ने अगर पहले पढ़ा होगा तो कर लेगा, नहीं तो हमारे वीडियो कोर्सेज हैं। अभी पहले अगस्त से हम फ्री वीडियो कोर्स भी शुरू कर रहे हैं, लाइव करेंगे इस पर, यूट्यूब के ऊपर, इसी चैनल पर। तो अगर आप जीरो पैसे खर्च करना चाहते हैं, Sainik School का प्लस मिलिट्री स्कूल और आरएमसी का, ये हमारा लाइव पहली अगस्त से शुरू है। रोज क्लास होगी, टाइम टेबल मैं आपको बता दूंगा, सारी जानकारी देंगे, वो तो कर लो। बच्चा नहीं कर रहा है जी हमारा, जब आपकी लाइव क्लास चलती है हमारा बच्चा खेलने गया है, तो आप तो नहीं गए खेलने, आप कर लीजिए ना क्लास अटेंड। और यूट्यूब का लाइव सेशन वही रहने वाला है, बच्चा बाद में देख लेगा। लेकिन आप बच्चे को मोबाइल फोन ऑन करके दे देंगे, हाँ बेटा देख ले, वो बच्चा नहीं निकलेगा। ट्रस्ट मी, ये वीडियो बनाने का उद्देश्य है कि जब तक पेरेंट्स आप लोग इन्वॉल्व नहीं होंगे, आपके बच्चे के निकलने के चांसेस 10 से 20 परसेंट से ऊपर नहीं हैं। जैसे ही आप कर लेते हैं हैंड होल्डिंग दो घंटे का, 50 परसेंट फर्क पड़ता है, कम से कम 70-80 परसेंट निकलने के चांसेस हो जाते हैं। 100 परसेंट तो कोई गारंटी नहीं देगा। तो मुझे उम्मीद है ये जो रिसर्च वर्क करेंगे, ये जो तैयारी का तरीका है, इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए। आपके बच्चे के जब पीटीएम में जाते हैं, सबका मोबाइल नंबर ले लो, बोलो एक हमारे पास वीडियो आया वो आप पक्का देखो। बड़ा दर्द करता है ऐसे वीडियोस, बड़ा जख्मों को कुरेदने वाला वीडियो है, लेकिन ये आप करिए ना। मेरी जितनी सामर्थ्य है, अभी हमारी भी एज हो गई है, फिफ्टी थ्री ईयर्स के हो जाएगा अगले महीने, तो तिरपन साल में भैया मैं दिन में बीस अगर कॉल अटेंड कर ली तो मेरा दिमाग बिल्कुल फटने की स्थिति में आ जाता है। तो मैं ये वीडियो इसलिए बना देता हूँ कि जितना मेरा मन की भड़ास है मैं निकाल सकूँ, आप लोग अपना काम स्वयं करें। हमसे आप संपर्क करें, हमें आप अपनी समस्या लिख के भेजें। जब मैं लिखता हूँ कि आप व्हाट्सएप करें, मैं दोबारा से देखिए मेरी बहादुरी देखो, मैं फिर भी अपना नंबर दे रहा हूँ। पचास साठ कॉल एक दिन में आती है मेरे को, seven four one seven six Five double six double three ये मेरा नंबर है, मेरे पास रहता है। पहले जो नंबर देते थे हमारी काउंसलर मैडम के पास था, उनका बेचारी तीन तीन चार चार काउंसलर्स हैं, उनका अपना रूटीन चलता है, वो कॉल अटेंड करने की स्थिति में नहीं होती है। लेकिन इस पर मैं भी चाहूँगा आप केवल व्हाट्सएप करें, मेरे को अपनी समस्या पूरी लिख दें। और कई लोग हैं जिनके मैंने कल रात को साढ़े बारह बजे भी कई व्हाट्सएप मैसेजेस का जवाब दिए। कुछ लोगों को मैंने कहा आज कॉल करूंगा तो कॉल करूंगा, आप लिखिए कि हमें आपसे बात करनी है, लेकिन केवल ये मत लिखिए हमें आपसे बात करनी है, अपनी समस्या एक बार लिख दें। अगर लिखित रूप से ही वो सॉल्व हो जाती है, अगर कोई वीडियो भेज के समस्या सॉल्व हो जाती है, मेरा टाइम बच जाएगा। तो ये आपने मेरी मदद करनी है। Seven four one seven six five double six double three पर केवल व्हाट्सएप करें, अपनी समस्या लिखें और हमें मौका दें चौबीस से छत्तीस घंटे का आपकी समस्या का समाधान ढूंढने के लिए। That is all in this video. I want all the parents to take this video very very seriously. इधर उधर भटकते हैं, कौन सी किताब खरीदे वो भी मेरे से जानना चाहते हैं, खुद मत करिए। जो सबसे पहले अमेजोन पे आपको किताब मिलती है, कोई भी दो आप ले लीजिए, सब में सेम है, सबने एक दूसरे को कॉपी करके बनाया है। कोई ऐसा इधर न्यूक्लियर फिजिक्स नहीं है कि कोई नए कॉन्सेप्ट है कि मंगल ग्रह पे ये किताब पढ़ के आपका बच्चा पहुंच जाएगा, कुछ नहीं होना है, सब सेम है, तो कोई भी दो ले लो। कोई पाँच सौ रुपये के, कोई साढ़े तीन सौ के है, तो मैं आपकी जगह में साढ़े तीन सौ वाले लेते हैं। कई कंबाइंड किताबें हैं कि इसमें नवोदय भी है, Sainik School भी है, मिलिट्री स्कूल है, तो एक अगर आधा घंटा रिसर्च करेंगे आप सही, वो सात सौ रुपये की एक बुक मिल रहा है, सात सौ रुपये खर्च करना। ये सात सौ रुपये आपके सत्रह बीस हज़ार रुपये बचाने में आपकी सहायता करेगा। ये है इस पूरे वीडियो का उद्देश्य जो मेरी द्वारा दी जाने वाली सलाह है। अब आप माने या नहीं माने, that I leave it to you. I have done my job, मैंने अपना काम कर दिया है, क्योंकि मुझे लगता है कि पेरेंट्स को कोई थोड़ा सा झकझोरने की आवश्यकता है। हम लोग कॉम्प्लेसेंसी में, हम अपनी कंफर्ट जोन से नहीं निकलना चाहते और हम अपने बच्चों को दूसरे के हवाले करके वेट करते रहते हैं कि वो कर्नल अमरदीप के कोचिंग में है तो मेरे बच्चे को तो निकाल ही देंगे। क्यों निकाल देंगे भाई? आप अपने बच्चे की जिम्मेदारी नहीं ले रहे। मैं तो लूंगा, लेकिन मैं अपने, मेरा काम बीस परसेंट है। मैंने एक वीडियो में बोला है, हमारा काम केवल बीस प्रतिशत है, अस्सी प्रतिशत आपने करना है। ये गेम थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, तो आप खेलिए, बिल्कुल मिलके खेलते हैं ना। That is all in this video. Thank you, bye bye and जय हिंद।